तो आपने आपकी पहली फॉरेन ट्रिप प्लान कर ली है, अपने ऑफिस में छुट्टी डाल दी है, फ्लाइट टिकट की बुकिंग हो गई है, आपकी पूरी स्टेज, वीजा सब कुछ आ गया है और यहां तक कि आपको कहां कहां कब जाना है इसकी भी आपने आइटिनरी पूरी पूरी बना दी है। बट अभी जाने के पहले इंडियंस को एक हमेशा बड़ा क्वेश्चन आ जाता है कि फॉरेन एक्सचेंज का क्या भाई, करेंसी का क्या करे, कहां से एक्सचेंज कराए, कार्ड यूज करे, क्रेडिट कार्ड यूज करे, forex card यूज करे, इतने सारे ऑप्शंस है कि आदमी कंफ्यूज हो जाता है। तो आज की इस वीडियो में ना मैं आपको दिखाने वाला हूं और बताने वाला हूं कि आपके लिए बेस्ट ऑप्शन क्या रहेगा हर सेगमेंट में। तो चलिए और देरी नहीं करते हैं, शुरू करते हैं, चलो let's go. तो सबसे पहले बात कर लेते हैं गुड ओल्ड कैश के बारे में। जी हाँ, कैश सब जगह चल जाता है, ये तो सबको ही पता है, बट यही एक प्रॉब्लम है कि इंडियन करेंसी ना नेपाल के आगे नहीं चल पाती है। तो ऑब्वियस बात है कि आप कोई भी फॉरेन कंट्री जा रहे हो तो आपको उनकी लोकल करेंसी लगेगी या कोई ऑल्टरनेटिव बंदोबस्त लगेगा। तो इसीलिए इसमें आपको दो ही ऑप्शन जो है बेस्ट है। एक समझे कि आप अगर एग्जांपल थाईलैंड जा रहे हो तो आपको थाई बात लगने वाला है जो उनकी लोकल करेंसी है, और क्योंकि इतने सारे इंडियंस यहाँ से जाते हैं थाईलैंड तो आपको काफी आसानी से थाई बात मिल जाता है। इसको आप प्रोक्योर या प्राप्त करने के लिए कोई भी जगह जा सकते हैं, जैसे कि फॉरेन एक्सचेंज करेंसी ऑफिसेज रहती है, जैसे वेस्टर्न यूनियन है, कोई भी लाइसेंस ज्वेलर है वो भी मनी एक्सचेंज करके देता है, या काफी सारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म भी है BookMyForex जैसे, जो आपको पैसा आपके घर तक लाके दे देंगे और आपको इंडियन रुपीज में जो उसका exchange rate है वो भरना पड़ेगा। इसमें थोड़ा बहुत आपको 19-20 हो जाता है क्योंकि exchange rate हर एक जगह की अलग रहती है, डेली इवन मिनट वाइज भी फ्लक्चुएट होती रहती है। बट ये सबसे इजी तरीका है, आपको जितना कैश चाहिए आप लेके जा सकते हो। सेकेंड ऑप्शन आता है इन those countries जहां पे आपको इंडिया में उनकी करेंसी नहीं मिलेगी। फॉर एग्जाम्पल आप कैम्बोडिया जा रहे हो, वियतनाम जा रहे हो, तो आपको ये सारी करेंसीज इंडिया में मिलेगी नहीं क्योंकि ये अवेलेबल ही नहीं है, कोई रखता ही नहीं है। पर आपको क्योंकि जाना ही है तो आपके पास ऑप्शन क्या है? तो इस केस में आपको सबसे इजी ऑप्शन रहता है कि इंटरनेशनल करेंसी जो सब जगह एक्सेप्टेड है, जो यूएस डॉलर, वो एक्सचेंज करा के लेके जाइए। इंडिया से आप यूएस डॉलर्स खरीद लीजिए in exchange for Indian rupees, और आप जितना रेट में यहाँ पे खरीद रहे हो, फॉर एग्जाम्पल 83 या 84 रुपीज में आपको $1 पड़ रही है, उससे भी कहीं ज्यादा रेट पे आपको वहां पे लोकल करेंसी मिल जाएगी। मतलब कभी कभी केसेस में ऐसे भी होता है कि आपको एक आध पैसे या 10 पैसे का प्रॉफिट भी हो जाता है। तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन है। तो आपको मतलब कैश का ही अगर हर बार आदत है और आप ज्यादा कंफर्टेबल हो तो ये दो ऑप्शन आपके लिए बेस्ट होंगे। अभी आप बोलोगे भाई विवेक, 2016 के बाद से कौन कैश इतना लेके घूमता है, हमारे घर में तो कोई पॉलिटिशियन या सरकारी ऑफिसर नहीं है कि इतने बंडल कैश पड़े रहेंगे हमारे पास एक्सचेंज कराने के लिए। जी आप बहुत सही बोल रहे हैं, ये बात एकदम फैक्चुअल है कि बहुत कम लोग आजकल कैश प्रेफर करते हैं, इवन इंटरनेशनली ट्रैवल करते हो। तो इसके लिए आपको दो ऑप्शन जो और आगे बता रहा हूं ना, जो हर एक इंडियन के पास बेसिकली एक्सेस रहता है, वो है आपका क्रेडिट कार्ड या debit card. तो अगर आप debit card यूज करना चाहते हो इंटरनेशनली तो मैं आपको ये सजेशन दूंगा कि सबसे पहले तो पता कीजिए कि आपका जो बैंक ने आपको debit card इशू किया है वो इंटरनेशनली चलता है कि नहीं।
इसके लिए या तो आप अपने नेट बैंकिंग के ऐप पे जा सकते हो, डेस्कटॉप वेबसाइट पे जा सकते हो, ब्रांच पे जा सकते हो या फोन बैंकिंग पे भी आप कॉल करके पता कर सकते हो। तो जैसी आपकी कार्ड की कैटेगरी होगी उसके हिसाब से वो लोग बोलेंगे येस या नहीं। अगर ना भी बोल देते हैं, जो बहुत रेयर केस सिनेरियो होता है आज के टाइम पे, आप बैंक को बोल सकते हैं कि मुझे एक सूटेबल कार्ड आप debit card इशू करके दे दीजिए। बहुत ही जल्दी आ जाता है, तो आपको ऐसा दिक्कत नहीं होना चाहिए। और आपको debit card फॉरेन में यूज करना है तो आपको ये भी बता देता हूँ कि debit card आपकी सेविंग से लिंक्ड है, तो आपको जितना आपका खर्चा रहेगा वो ट्रिप पे उतना आप आपके अकाउंट में फंडेड रखिए। इनफैक्ट उससे 10 या 20% ज्यादा रखिए। इसका रीजन ये है क्योंकि जब भी आप debit card use करते हो ना, तो उसमें कुछ ट्रांजैक्शन चार्जेस आपको लगने वाले हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप ATM से विड्रॉ करोगे तो लोकल कंट्री की जो ATM है वो तो आपसे चार्ज लेगी लेगी, बैंक भी आपसे कुछ मार्कअप चार्जेस या ट्रांजैक्शन चार्ज लेगी। फॉर एग्जाम्पल, आप आपका debit card Thailand में यूज करते हो तो थाईलैंड के ATMs आपको कम से कम 200 से 250 बात चार्ज करते हैं, which is around 500 rupees, और आपकी बैंक जो है जनरली $2 भी ले लेगी। मतलब आपका टोटल 500 प्लस और आपका 200 रुपया के आसपास चला गया, जिसमें आपका GST charges, आपका मार्कअप चार्जेस और करेंसी एक्सचेंज चार्जेस ये सब लगने वाला है। मतलब एक ट्रांजैक्शन आप withdrawal के लिए थाईलैंड में करोगे तो आपका 700 रुपया आपके सेविंग्स अकाउंट में से कटने वाला है। तो ये चीज का आपको ध्यान रखना है। और वही चीज अगर आप आपकी debit card स्वाइप भी करोगे बाहर तो भी आपको चार्जेस अप्लाई होने वाले हैं, जैसे कि थोड़ा बहुत आपको foreign currency exchange markup as well as GST and जो भी है ट्रांजैक्शन चार्जेस वो थोड़े बहुत लग सकते हैं। बट इसका एक एडवांटेज ये है कि आपको एग्जैक्टली पता है कि आपके बैंक अकाउंट में कितना है, तो आप अपने जितना लिमिट है उसके हिसाब से आप स्पेंड कर सकते हो। दूसरा ऑप्शन है क्रेडिट कार्ड, जो मैं पर्सनली ज्यादा यूज करता हूँ और इसका भी रीजन आपको बताता हूँ क्यों। देखिए, क्रेडिट कार्ड से मैं कभी भी cash तो विड्रॉ नहीं करता हूँ। cash विड्रॉ करना एडवाइजेबल भी नहीं है, बहुत ही ज्यादा महंगा पड़ जाता है। पर क्रेडिट कार्ड का एक एडवांटेज ये है कि बहुत सारे क्रेडिट कार्ड डिपेंडिंग ऑन आप कौन से बैंक से लेते हो या आपका यूज केस क्या है उसके हिसाब से क्रेडिट कार्ड या तो जीरो मार्कअप फीस पे भी रहता है या मिनिमम 2% के मार्कअप पे भी रहता है। तो इसके लिए आप जिधर भी जा रहे हो, अगर वो कंट्री में ज्यादा आप स्वाइप करते हो कार्ड तो आपके लिए बहुत ज्यादा अच्छा रहेगा और इसमें कोई भी छोटा बड़ा ट्रांजैक्शन का प्रॉब्लम भी नहीं है। अभी इन दोनों के बीच में ना एक एडवांटेज और डिसएडवांटेज भी आपको बता देता हूँ। आप debit card लेके जा रहे हो तो जैसे मैंने बताया आपको एग्जैक्टली पता है कितना आपके पास पैसा है, तो उस हिसाब से ही खर्चा करोगे। और क्रेडिट कार्ड में आपको एक बहुत बड़ा एडवांटेज ये है कि आप आपका क्रेडिट कार्ड कहाँ पे भी यूज कर रहे हो और चांसेस है कि कोई भी कंट्री में आपके साथ फिशिंग हो गया या आपका कार्ड क्लोन हो गया या कुछ ऐसा गड़बड़ हो गया तो बैंक क्रेडिट कार्ड पहले ब्लॉक करती है। वर्सेस यही चीज अगर आपके डेबिट पे हुई, क्योंकि वो आपका पैसा और बैंक का नहीं ना, तो बैंक अपना स्वीट टाइम लेता है। जनरली अगर आप क्रेडिट कार्ड में किधर भी हो गया आपके साथ गड़बड़ ना, क्योंकि ये बैंक का पैसा है ना, they will stop the transaction immediately और कभी कभी तो अपना पैसा भी रिकवर कर लेते हैं। यही चीज आपको debit card में लग्जरी नहीं मिलने वाली है।
और अगर आने के बाद आपको पता चलता है ऐसा कुछ हो रहा है तो you can always dispute the charges with the credit card, and नहीं तो भी आप ट्राइब्यूनल केसेस ये सब फाइट कर सकते हो। डेबिट से आपका पैसा चला गया तो it is forever gone, recover हुआ तो हुआ, नहीं हुआ तो उसकी कुछ भी आपको मतलब मिलने वाली नहीं है कॉम्पनसेशन। तो ये एक बहुत बड़ा प्रो एंड कॉन है in terms of credit and debit card usage. और एक आखिरी चीज इसमें यह भी बोल देता हूँ, चाहे क्रेडिट हो या डेबिट हो, तो आप किधर भी जा रहे हो, अगर आपका नंबर इंटरनेशनल नहीं कराया आपने ना, तो आपको OTPs नहीं आएंगे, क्योंकि ये आपके इंडियन नंबर के साथ लिंक्ड है, लोकल सिम में आपको नहीं आएगा नंबर। तो आपको कोई ऐसा ट्रांजैक्शन करना पड़ रहा है जहां पे आपको OTP लगेगी फॉर टिकट बुकिंग या purchasing something big, you will be facing some kind of a problem. तो ये भी एक इशू आपको ध्यान रखना है। और आखिर में आ जाता है इन my opinion सबसे पॉपुलर एंड सबसे सेफेस्ट इंस्ट्रूमेंट, वो है forex card. Forex card बहुत ही यूज के स्पेसिफिक रहता है, जो ओनली इंटरनेशनल ट्रैवल्स के लिए ही यूज होता है, और ये एक सिंगल यूज या मल्टी यूज यानी कि 5 साल तक वैलिडिटी वाला कार्ड भी इशू हो जाता है। और इसके लिए आप या तो ट्रेडिशनल नेटवर्क जैसे कि बैंकिंग है, जैसे स्टेट बैंक, HDFC, ICICI, ये सारे इशू करते हैं। और दूसरा है नॉन बैंकिंग इंस्टीट्यूशन जैसे कि आपको थॉमस कुक है, नियो ग्लोबल है, आपको मतलब बहुत सारे और ऐसे मिल जाते हैं। सो आपको दोनों का एडवांटेज डिसएडवांटेज भी समझा देता हूँ। देखिए, सबसे पहले तो अगर आपको बैंकिंग नेटवर्क के थ्रू जाना है तो ये सबसे इजी नेटवर्क हो जाता है मेरे हिसाब से, क्योंकि आप जो बैंक के साथ बैंकिंग करते हो चांसेस है कि अगर वो बड़ी बैंक है तो उनका कोई ना कोई टाइप का फॉरेक्स कार्ड रहने ही वाला है। और इसका एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट ये है कि कार्ड इश्यूएंस भी जल्दी हो जाती है, क्योंकि आपकी KYC already उनके पास रहती है, तो कार्ड एक दिन से लेकर 3 दिन में आपको इजीली इशू हो जाता है। और इसमें आपको टॉप अप करना है या कोई भी टाइप का आपको सेटअप करना है तो काफी आसान है, आपके जो ऐप है उसके डैशबोर्ड के थ्रू ही हो जाता है, नहीं तो एक इंडिपेंडेंट ऐप भी रहता है बैंक्स का जो काफी अच्छा रहता है। यही चीज को आप फोन बैंकिंग के थ्रू भी यूज कर सकते हो, या अगर आप बाहर हो कैश कम पड़ गया तो किसी को भेज के आप ब्रांच के थ्रू भी कैश टॉप अप करवा सकते हो। काफी ईजी है, कोई दिक्कत नहीं होती है। इसमें आपको ढेर सारे कार्ड्स आ जाते हैं जिसके बारे में मैं अभी थोड़ी देर में आपको आगे बताने वाला हूँ। दूसरा जो ऑप्शन है जो वो भी काफी पॉपुलर है between lot of people is the non banking वाला कार्ड्स। इसको आप इजीली उनके वेबसाइट या ऐप के थ्रू अप्लाई करोगे तो आपको आ जाता है कार्ड और काफी इजीली आप यूज कर सकते हो। इसका एडवांटेजेस भी काफी सारा है कि इसमें आपको मतलब ना सर्विस अच्छी हो जाती है, पूरी ऑनलाइन है, आपको कोई टाइप की दिक्कत नहीं होती। पर एक बहुत बड़ा डाउनसाइड जो रिसेंटली आया था, जिसमें नियो ग्लोबल का एक पर्टिकुलर डिवीजन का कार्ड जिनका टाइप था ना, वो गवर्नमेंट ने, RBI ने डिसकंटिन्यू कर दिया था, बोला कि सर्विस अभी जब तक स्क्रूटिनी खत्म ना हो आप नहीं कर सकते। बहुत सारे लोग जो फॉरेन ट्रैवल कर रहे थे अचानक से उनके कार्ड्स नहीं चल रहे थे। ये प्रॉब्लम स्टार्टअप्स के साथ काफी होता है, ऐसा नहीं है कि हमेशा होता है, बट कभी कभी हो जाता है। बट अगर आप जा रहे हो बाहर और ऐसे आप फंस गए हो बिना पैसे के तो काफी दिक्कत हो सकती है। So you have to keep that in mind as well. तो फॉरेक्स कार्ड का जो एक मेजर कन्वीनियंस वो ये है कि आप कोई भी टाइप की कार्ड ले लेना, उसमें सबसे अच्छी बात यह है कि एक बार आप उसमें करेंसी टॉप अप कर लो जो जनरली डॉलर्स रहता है, तो आपका टेंशन खत्म। आपको ना उसके बाद में मार्कअप चार्जेस लगेगा, ना आपको कोई ट्रांजैक्शन चार्जेस लगेगा।
स्वाइप्स तो आपको नियर फ्री हो जाते हैं, जिसमें आपको कोई भी टाइप की मार्कअप चार्जेस या उसके ऊपर जो प्रेजेंट डे चार्जेस रहेगी 2% 3% कुछ नहीं चार्ज होता है। मतलब अगर आप $100 टॉप अप कर रहे हो तो आपको $100 की वैल्यू आपकी कार्ड पे मिलेगी और आपको जितना स्वाइप करना है आपको उसके ऊपर कोई भी टाइप की ट्रांजैक्शन चार्जेस नहीं लगेगी। जी हाँ, withdrawal चार्जेस आपको लग सकती है, पर मोस्ट ऑफ the banks में भी उनके ऐसे भी टाइप्स रहते हैं इंटरनेशनल की कोई कोई नेटवर्क ATMs में आपको जीरो ट्रांजैक्शन चार्ज रहता है। बस withdrawal के लिए जो $1 $2 जो इंडियन बैंक लेगी वही आपको चार्जेस लग सकते हैं। इसमें भी अगर आप नियो ग्लोबल या ऐसा फाई का कार्ड ले लेते हो उसमें भी आपको जीरो ट्रांजैक्शन या जीरो withdrawal चार्जेस भी लगते हैं बहुत सारे जगह पे, तो वो भी एक अपने आप में एडवांटेज है। बट मेरे हिसाब से फॉरेक्स कार्ड उनको लेना चाहिए जो मतलब जा रहे हैं और उनको मतलब दोनों का एक हेल्दी ब्लेंड चाहिए, यानी कि cash भी अगर इमरजेंसी में विड्रॉ करना है तो आप ATM networks के थ्रू कर सकते हो, पर मेजरली अगर आपका 80% ट्रांजैक्शन कार्ड पे हो सकता है, जो बहुत क्वाइट पॉसिबल है हर कंट्री में जहाँ पे भी आप फॉरेन जाते हो, तो वो आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि you are not losing a lot of money और इसका सेफ्टी फैक्टर भी बहुत अच्छा है। इसमें आपका फ्रॉड होने का चांसेस नियर जीरो है, क्योंकि ये एक इंडिपेंडेंट सा ऐप या इंडिपेंडेंट डिपार्टमेंट रहता है विद इन अ बैंक, जिसमें आप एक फिक्स्ड अमाउंट ऑफ वैल्यू रख रहे हो, तो आपको मतलब उसके हिसाब से कोई भी टाइप की प्रॉब्लम भी नहीं होती। ऑलराइट, तो अभी बात कर लेते हैं कि आपको कौन सा टाइप का फॉरेक्स कार्ड लेना चाहिए। तो मैं आपको ज्यादा नहीं बोलूंगा, मैं 3 कार्ड्स अभी आपके सामने रखूंगा और उस बेसिस पे आप डिसाइड कर लीजिए कि क्या बेस्ट है। उसमें जो सबसे पहले वाला कार्ड है वो मैं पर्सनली प्रेफर करता हूँ, क्योंकि ये वाले कार्ड पे ना आप बहुत सारे अलग अलग कंट्रीज की करेंसी टॉप अप कर सकते हो। 18 से 22 डिफरेंट करेंसीज आपको मिल जाती है, जो आपको बहुत कन्वीनियंट पड़ जाता है। So if you are travelling to any of these countries, जो मेजरली इंडियंस जाते हैं ये सब जगह पे, जो शेंगेन एरिया है, ऑस्ट्रेलिया है, यूके है, यूएस है, तो आप उनकी लोकल करेंसी में ही टॉप अप कर सकते हो। आपको यूएस डॉलर में बार बार टॉप अप करने का पंगा नहीं है। इनफैक्ट दिरहम से लेके थाई बाट सब कुछ हो जाता है। ये मेरा पर्सनल फेवरेट है। इसके अलावा जो कार्ड नंबर 2 एंड 3 भी है काफी अच्छे हैं। आप अपने हिसाब से जो फीस है, आपका कन्वीनियंस है, उसके हिसाब से आप चूज कर सकते हो and you can use those cards. तो ये था सारा वीडियो गाइस। I hope आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा, क्योंकि ये एक बहुत ही अमेजिंगली इंफॉर्मेटिव वीडियो थी। ये मेरे पर्सनल एक्सपीरियंसेस के ऊपर भी बेस्ड है, एज वेल एज आपके बहुत सारे कमेंट्स एंड क्वेरीज भी आए थे कि मैं कैसे मैनेज करता हूँ when I go abroad. तो आपको सारा आज इन्फो मिल गया होगा। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया तो please don't forget to like this video, share with your family and friends on WhatsApp, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा वीडियो बना है और बहुत ही हेल्पफुल है। और अगर चैनल के साथ नहीं जुड़े तो नीचे सब्सक्राइब बटन जरूर दबा दीजिए। तभी तक मिलते हैं एक अगले वीडियो में। स्टे सेफ, Traveling Banda out.